इन दिनों प्रदेश में चिकनगुनिया हो या फिर मलेरिया हो, डेंगू हो की बीमारियां लगातार बढ़ रही हैं और जो अस्पतालों में हालात है कि मरीजों की बेड फुल है, संख्याएं लगातार बढ़ती जा रही है। लेकिन उन्हें कैसे बचाव किया जाए, उनसे कैसे रखरखाव किया जाए, इस मुद्दे पर बात करने के लिए KGMU के सीनियर डॉक्टर व प्रोफेसर KK Singh हमारे साथ मौजूद है। सर, इन दिनों देख रहे हैं इन बीमारियों का लाइलाज होती जा रही है, कैसे बचाव करना होता है?
देखिए, डेंगू और मलेरिया बहुत तेज़ी से फैल रहा है, लेकिन अगर थोड़ी सतर्कता बरती जाए तो इन दोनों बीमारियों का बचाव बहुत सरल है। मोटे तौर पे ये समझिए कि इन दोनों से बचने के लिए मच्छरों से बचना है, ठीक। तो सबसे पहले ये है कि घर में जहाँ पे भी रुका हुआ पानी है, जैसे कोई नाली ब्लॉक है, किसी के कूलर में पानी भरा हुआ है, कोई वाटर कूलर बंद पड़ा है, उसमें लार्वा उसके जाते हैं और वो पनपते हैं। तो रुका हुआ पानी नहीं रहे और सफाई रहे तो बहुत हद तक ये इस पे काबू हो जाएगा। दूसरा, अपने को अगर आप घर में मच्छर से मुक्त रखें, फॉगिंग कराएं, फ्लिट छिड़कें, मच्छरों की दवाई रखें। उसके बाद भी अगर ऐसा लगता है कि कुछ मच्छर हैं, उनको निकाल पाना संभव नहीं है, कहीं खुले में सोना पड़ता है, तो पैरों को ढक के रखें, पतले मोजे पजामा उसको ढकें कि जिससे वो उसका एक्सपोजर कम हो। उसके बाद भी यदि अगर आपको बुखार आता है तो इस वक्त इस सीज़न में बुखार को मियादी बुखार या सीजनल बुखार मानकर नहीं बैठना चाहिए। ख़ास तौर पे बुखार के साथ अगर पेट दर्द, उल्टी, कहीं पेशाब में या उल्टी में खून आना, शरीर पे कहीं पे चकत्ते जैसा निकलना, ये अगर लक्षण आ रहे हैं तो तुरंत अस्पताल जाएं और अस्पताल जाएं, अपना प्लेटलेट काउंट कराएं। आप ये जानिए कि अगर आप समय पे अस्पताल पहुंच जाएंगे और अगर आपको डेंगू भी है तो समय पे पहुंच जाने पे के बाद मृत्यु होने की संभावना ना के बराबर हो जाती है। इसमें दिक्कत तभी आती है जब मरीज उसको मियादी बुखार या सीजनल बुखार मान के टालता रहता है और जब स्थिति बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है, कहीं से शरीर में खून बहने लगता है, ब्लीडिंग होने लगती है, तब अस्पताल आता है तो ही दिक्कत होती है। तो पहले बचाव करें और अगर बचाव के बाद भी बुखार आता है तो उसको गंभीरता से लें, तुरंत डॉक्टर को दिखाएं, ब्लड की जांच कराएं और सबसे पहले अपने चिकित्सक के पास जाएं।
इन रोगों में अगर बच्चों पे भी प्रकोप होता है तो उनके लिए कोई खास एहतियात या कुछ खास इलाज?
बच्चों में चूंकि शरीर का रिजर्व और कम होता है तो बच्चों में और ज़्यादा सतर्कता बरतने की ज़रूरत है। उनको तो जैसे ही बुखार आए इस वक्त, क्योंकि इतनी तेज़ी से चला हुआ है, तुरंत उसकी जांच हो जानी चाहिए। तुरंत उसको स्कूल मत भेजिए। कोई बुखार आता है तो स्कूल मत भेजिए, कम से कम इसको फैलने से रोकिए, दूसरे बच्चों पे उसका एक्सपोजर ना हो और तुरंत उसकी जांच कराएं।
अगला सवाल मेरा ये कि 53 दवाओं के नमूने फेल हुए हैं, पैरासीटामोल समेत तमाम दवाएं हैं, ऐसे में तो दवाओं से लोगों का विश्वास भी उठने लगेगा, कैसी तैयारी रखी जाए, लोग कैसे विश्वास करें?
ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि 53 दवाइयों के सैंपल फेल हुए हैं। देखिए, कोई भी चीज़ जिसकी मार्केटिंग होती है और अगर वो महत्वपूर्ण है, यहाँ तो लाइफ सेविंग है, तो उसकी सतत प्रक्रिया कंटिन्यूइंग प्रोसेस रहती है कि रैंडम सैंपलिंग करके उसकी लगातार जांच होती रहनी चाहिए। और जिन कंपनियों के सैंपल फेल हुए हैं उसकी एक रूट कॉज एनालिसिस होती है, उसकी जड़ में जाके ये देखें कि क्यों हुआ है और इस पे वो सारे कदम लिए। देखिए, कोई भी चीज़ होती है तो उससे एक सबक भी मिलता है आगे के लिए। तो इसको अगर सबक लेके देश आगे बढ़ेगा तो हम लोगों को बहुत फ़ायदा मिलेगा इससे कि ये अब ऐसी प्रक्रिया और व्यवस्था होनी चाहिए कि कोई भी दवा जो मार्केट में आए उसकी लगातार टेस्टिंग होती रहे।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आपने सुना कि के सीनियर डॉक्टर और प्रोफेसर के के सिंह का साफ तौर पर कहना है कि मलेरिया, चिकनगुनिया और डेंगू जैसी बीमारी से घबराए नहीं, बल्कि साफ सफाई और जलभराव न होने दें और मेडिसिन का इस्तेमाल करें। कैमरा शुभम पाल के साथ संजय प्रताप सिंह, Bharat Samachar, लखनऊ।